आप कभी ध्यान दिए होंगे तो आप पाएंगे कि आपके मुंह में एक घंटी होती है। हाँ, एक घंटी पिंक रंग की, लगभग एक इंच लंबी, बिल्कुल हमारे Buccal cavity के पीछे, यहाँ जो हमारा tonsil है उसके भी पीछे। लेकिन ये हमारे मुंह में होती क्यों है, ये बनी किससे होती है और इसका काम क्या-क्या होता है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, इसे कहते क्या है। मुझे लगता है आप में से बहुत लोग ये बात नहीं जानते होंगे। चलिए बिना समय गवाए ये जानना शुरू करते हैं कि इस घंटी का काम क्या है। वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लाइक जरूर करना। देखिए, इस बॉडी पार्ट का नाम है Uvula, जिसे hindi में अली जिभा या काकालक भी कहते हैं। ये एक मस्कुलर बॉडी पार्ट होता है, यानी मुख्यतः ये मांसपेशियों से बना होता है जो कि connective tissue से बना रहता है, और इसके अंदर कई सारे glands होते हैं जो इन सलाइवा को सीक्रेट करते हैं हमारे मुंह में, जिससे हमारा ओरल कैविटी हमेशा मॉइस्ट बना रहता है, कभी भी सूखा नहीं रहता है। ध्यान दीजिए, बहुत ही ज्यादा ध्यान से आप इस इमेज को देखिए। आप क्या देखते हो? यहाँ पर आप देखते हो कि ये हमारी नजल कैविटी है और ये हमारे मुंह की Buccal cavity या ओरल कैविटी है। इन दोनों को अलग करने के लिए बीच में एक पैलेट है, एक छत जैसी चीज जिसे हम hard palate कहते हैं, जो कि पीछे सॉफ्ट हो जाता है, इसीलिए इसके पीछे वाले भाग को soft palate कहते हैं। देखिए, नेजल कैविटी और Buccal cavity को अलग करने वाला ये पैलेट के अंत में एक मांस का टुकड़ा होता है जो कि पीछे की ओर लटकता रहता है। इस इमेज में जहां मैं एरो से पॉइंट कर रहा हूं, ध्यान से देखिए। जब भी हम भोजन करते हैं और भोजन को जब हम अपने मुंह से पेट में अंदर की ओर निगलते हैं, तब होता यह है कि ये Uvula पीछे की ओर एक्सपेंड होकर भोजन निगलते वक्त हमारी नजल कैविटी को पूरी तरीके से ढक लेता है, जिससे होता यह है कि जब भी हम भोजन को अंदर की ओर निगलते हैं तो कभी भी भोजन हमारे नाक में नहीं जा पाता है। सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है ये Uvula. ये रहा इसका पहला सबसे जरूरी फंक्शन जो ये करता है। अब बात कर लेते हैं इसके दूसरे फंक्शन की। देखिए, इसी Uvula के अंदर बहुत सारे सलाइवा ग्लैंड होते हैं जो कि एक connective tissue से जुड़े रहते हैं। होता यह है कि जब कभी हमारा ओरल कैविटी सूखा सूखा हो जाता है तो ये Uvula अपने अंदर से एक थिन सलाइवा को सीक्रेट करता है, जिससे हमारा मुंह कभी भी ड्राई नहीं रहता, वो हमेशा मॉइस्ट बना रहता है। और यही सलाइवा हमारे ओरल कैविटी को वायरस और बैक्टीरिया से बचाने का काम भी करता है। ये फर्स्ट लाइन डिफेंस होता है हमारी Buccal cavity का। जब कभी ये Uvula इन्फेक्शन से लड़ नहीं पाता है तो ये फूल जाता है, जिसका इलाज कराना पड़ता है। अब जान लेते हैं Uvula के तीसरे फंक्शन की। ये Uvula हमें बोलने और सिंगिंग करने में भी बहुत ज्यादा मदद करता है। सबसे पहले तो ये सलाइवा सीक्रेट करके हमारे throat को लुब्रिकेट करता है, जो कि स्पीचिंग में बहुत हेल्प करता है। साथ ही साथ कुछ भाषाओं में जैसे हिब्रू और अरेबिक में इस Uvula से ही लोग कुछ यूव्यूलर कॉन्सोनेंट को बोल पाते हैं। और Uvula का चौथा फंक्शन जो शायद कोई नहीं चाहता होगा, वो है खर्राटों की आवाज़ लेना। देखिए, कुछ लोगों में ऐसा होता है कि जब वो सोते हैं तो उनका Uvula पीछे की ओर जाकर हमारे फैरिंग्स के दीवार से जाकर सट जाता है, जिससे होता यह है कि कुछ लोगों को सोते वक्त सांस लेने में दिक्कत होती है। जब एयर यहाँ से पास होती है तो बहुत ही प्रेशर से एयर Uvula को अपने रास्ते से हटाने का प्रयास करती है, इसीलिए लोगों को खर्राटे की आवाज आने लगती है। इस पर भी मैं आपको वीडियो बनाकर डिटेल में बताऊंगा, पर फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। क्या इतने छोटे से वीडियो में मैं आपको Uvula के बारे में बता पाने में सक्षम हो पाया हूँ?